नमस्कार आप देख रहे हैं डीडी टुडे और मैं हूँ आपके साथ अंशु शर्मा चलिए बढ़ते हैं आज के कुछ खास ख़बरों की तरफ दीजल और पेट्रोल की लगातार बरती कीमतों के बिरोद में कन्रोज में सपा नेताओं ने भैसा गाली से कलेक्टिट में किया परदर्शन इस वक्त की बड़ी ख़बर आ रही है उत्रपरदेश के कन्रोज जिले से जहां सपा नेता नवाब सिंग्यादब की अगवाई में सपा कारिकरताओं ने भैसा गाली से कलेक्टिट परदिजल में पहुचकर डीजल पेट्रोल के बढ़े हुए दामों को लेकर बिरोद किय और इस सम्बन में राजजपाल को संबोदित ग्यापन डीम को सपा इस अफसर पर सपानेता नवाब सिंग्यादब ने कहा कि दुनिया बर में पेट्रोल डीजल की कीमते कम हुई रहे हैं लेकिन हमारे देश में पिछले 15 दिनों में लगातार पेट्रोल डीजल के दामों मे बिद्धी हो रही है कोरोना काल में आम जन्मानस परिशान हैए समाजबान कि परिशानियों को देखते हुए समाजबादियों ने राजपाल से अनुरोड करते हुए कहा है कि डिजल प्रिट्रोल की बड़े हुई कीमतों को तुरंट वापस नहीं लिया गया तो समाजवादी लोग जनता की लड़ाई को लड़ने के लिए सलकों पर उतरने के लिए मजबूर होंगे इस अफसर पर जिला महासरचीफ संजय दूबे सतेंदर सिंग आमेद दिल्शाद हुसाइन नावेद बार्सी आदि सपाकारे करता मौजूद रहे किसे अब अब करतेंदर से अब बाफ़ने किया गया थृष्ट्र फृष्ण प्रजरसन किया गया है आप देखें जब अंतर राष्टी इस्तर पर डीजल पर्ट्रोल की लगातार कीमते कम हो रही है। महेंगाई पर महेंगाई महेंगाई 15 दिन से लगातार डीजल पर्ट्रोल के दाम पढ़े हैं। हम लोग कानून नहीं तोड़ना चाहते हैं। लेकिन हमें लगता है कि एक दिन वो आना पढ़ेगा आएगा एक दिन जब हम लोग सड़कों पर उतरेंगे। क्योंकि नोजबान, किसान, चाहें वैपारी हो, सब परेशान है। डीजल महेंगा होता है, ट्रक वाले किराया महेंगा कर देते हैं। और महेंगाई बलती अंतता आती हैं अंतम अंतिमुखता पर। इसलिए हम लोग आप सड़कों पर उतरे हैं सांकेती खुप से। लेकिन अगर इसी तरह महेंगाई बलती रही, जुल्म बलता रहा, जाजती होती रही, तो हम समाजबादियों के सड़कों पर उतर कर जंता की लडाई लडने से कोई रोक नहीं सकता है। इसलिए लड़कों पर सकता है।